नमस्कार, गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है YouTube channel Disha agriculture academy पर। आज की क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है आप सभी के लिए, RAINFED की बहुत बेहतरीन क्लास है। इस वीडियो को आप मिस मत करना, पूरा वीडियो वॉच करना। आप सभी के लिए एक न्यूज़, एक अपडेट। जिन विद्यार्थियों ने Disha Agriculture Academy RAINFED का जिन्होंने भी नोट्स परचेज किया है, यानी RAINFED का नोट्स जिन्होंने परचेज किया है, एग्रीकल्चर एकेडमी की तरफ से एक नोट्स और प्रोवाइड किया जाएगा। तो जिन विद्यार्थियों को, मतलब जिस सभी विद्यार्थियों को ये नोट्स नहीं मिला, ये नोट्स आज बना है, अभी बिल्कुल तैयार हुआ है आपके एग्ज़ाम को ध्यान में रख करके। तो जिन्होंने जो है नोट्स परचेज किए हैं Disha Agriculture Academy से RAINFED का, वो हमारे WhatsApp पर मैसेज ज़रूर कर दें ताकि उनको हम ये वाला नोट्स भी बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करा सकें। इस नोट्स का आपको कोई पैसा नहीं पड़ने वाला, बिल्कुल फ्री में आपको दिया जाएगा। जिन विद्यार्थियों ने RAINFED का नोट्स परचेज किया है उनको उनको हमने तीन नोट्स प्रोवाइड किए थे RAINFED का, चौथा नोट्स एक और उनको देना है, अभी आज तैयार हुआ, तो आप सभी लोग मैसेज जरूर कर देना ताकि ये नोट्स भी हम आपको सेंड कर सकें, ठीक है ना। इसका कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री में आपको दिया जाएगा, ठीक है ना। और जिन विद्यार्थियों ने अभी RAINFED farming का नोट्स परचेज नहीं किया है, वो विद्यार्थी भी परचेज कर लें, बहुत पावरफुल और बेहतरीन नोट्स है, इससे बाहर कुछ भी क्वेश्चंस नहीं जाएंगे, ठीक है ना। अब हम क्लास को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा कि water harvesting क्या होता है, यानी जो जल संग्रहण है, मीन्स जो water harvesting है, किसको आप water harvesting बोलेंगे। वाटर का मतलब जल है, हार्वेस्टिंग मीन्स संरक्षण करना, यानी जब बरसात होती है तो वर्षा के जल को संरक्षित कर लेना है और उस समय में फसलों में प्रयोग में देना है जब सिंचाई की कमी होती है या पानी उपलब्ध नहीं होता है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं water harvesting. तो इसको सिंपल सी भाषा में परिभाषित कैसे किया जा सकता है, वर्षा से उत्पन्न अपवाह को इकट्ठा कर फसलोत्पादन में प्रयोग करना करना जल का वाटर रिसाइकलिंग कहलाता है। यानी वर्षा से जो भी पानी उत्पन्न हुआ, जो भी अपवाह उत्पन्न हुआ, उसको इकट्ठा कर लेना एक जगह पे है और उसको पुनः प्रयोग में लाना, तो क्या कहलाता है, वाटर रिसाइकलिंग, यानी पुनः चक्रण कहलाएगा। लेकिन और फसलोत्पादन हेतु वर्षा जल से उत्पन्न अपवाह का संग्रह water harvesting कहलाता है। यानी जो भी जल आपने हार्वेस्ट किया है, संरक्षित किया है, उसका उपयोग में अगर आप लाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, रिसाइकलिंग बोलेंगे, मतलब पुनः उसका यूज बोलेंगे। लेकिन जब फसलों में इसका यूज करते हैं तो उसको बोलते हैं water harvesting. तो ये काफ़ी अच्छा टर्म है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा।
इसी प्रकार एक नई टर्मिनोलॉजी है क्रॉप एडाप्टेशन, यानी क्रॉप एडाप्टेशन क्या होता है? क्रॉप एडाप्टेशन यानी फसल जहाँ भी उगाई जाए वो उस, उस जलवायु के अनुकूल हो, उसको एडाप्ट करने की उसके अंदर एडाप्टेबिलिटी होनी चाहिए। यानी जो क्रॉप में यानी फसल में संरचनात्मक एवं दैहिक परिवर्तन के द्वारा एक विशेष परिवेश अथवा वातावरण में जीवित रहने और प्रजनन करने की क्षमता को क्या बोलते हैं? प्लांट एडाप्टेशन या फिर क्रॉप एडाप्टेशन इसको बोलते हैं। यानी जिस भी जलवायु में जो भी प्लांट ग्रो किया जाता है वहाँ वो सर्वाइव कर जाए, आसानी से अपनी वृद्धि और विकास करे, कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो प्लांट में, तो उस प्रकार के कंडीशंस को बोलते हैं क्रॉप एडाप्टेशन। एक और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये शॉर्ट क्वेश्चन है जो आपसे सेक्शन ए में जो आपसे पूछे जाएँगे। क्वेश्चन है ड्राई फार्मिंग मीन्स शुष्क खेती क्या होता है, यानी किसको आप ड्राई फार्मिंग बोलोगे। तो इसकी सिंपल सी परिभाषा है, कम वर्षा वाले क्षेत्रों में मृदा नमी का इस प्रकार से प्रबंध करना ताकि फसलों से अधिक से अधिक पैदावार ले सकें, उसको क्या बोलते हैं? उसको शुष्क खेती या फिर DRYLAND AGRICULTURE बोलते हैं। यानी कम वर्षा वाले एरिया, ऐसे स्थान जहाँ पे वार्षिक वर्षा कम होती है वहाँ पे मृदा नमी को संरक्षित करके रखना है ताकि फसल से अधिक से अधिक पैदावार ले सकें, उस कंडीशन या उस क्षेत्र को क्या बोलते हैं? DRYLAND AGRICULTURE बोलते हैं। अथवा दूसरी परिभाषा हम लोग समझ लेते हैं कि शुष्क खेती खेती की एक उन्नत प्रणाली है, यानी शुष्क जो खेती है खेती की एक उन्नत प्रणाली है जिसके अंतर्गत फसलों की औसत पैदावार के लिए उन क्षेत्रों में जहाँ पे वर्षा कम और असमय होती है, यानी ऐसे स्थान जहाँ पे वर्षा भी कम होती है और वर्षा का कोई टाइम फिक्स नहीं होता, अनटाइमली रेनफॉल होती है, वहाँ पे मृदा नमी का यानी जो soil conservation उसको कंजर्व करके मॉइस्चर को रखना ही क्या कहलाता है? वो ड्राई फार्मिंग कहलाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे हम लोग। ड्राई फार्मिंग की एक इंग्लिश में बहुत बेहतरीन परिभाषा है, dry farming is the profitable production of useful crops without irrigation on land that receive a annually rainfall of 20 inches और लेस। यानी ऐसे स्थान जहाँ पे वार्षिक वर्षा 20 इंच से भी कम होती है उन स्थान को क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं ड्राई फार्मिंग बोलते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। एक और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है मल्चिंग। मल्चिंग भी आपसे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। The practice of covering the soil surface to make more favourable condition for plant growth, development and efficient crop production. यानी ऐसे स्थान जहाँ पे वर्षा बहुत कम होती है उन स्थान पर भूमि में जो भी नमी उपस्थित है उसको क्या करना है, उसको संरक्षित करके रखना ही वह क्या कहलाता है, मल्चिंग कहलाता है। ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है और ड्राई एरिया में मल्चिंग का होना बहुत ज़रूरी है, मल्चिंग प्रोसेस को अपनाना बहुत ज़रूरी है, जबकि जो रेन, RAINFED एरिया होते हैं वहाँ पे मल्चिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ठीक है, चलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया आपके बीच में, ड्राफ्ट यानी सूखा किसको बोलेंगे आप? ड्राफ्ट यानी सूखा आप किसको बोलेंगे? तो ध्यान रहे, Indian metro Indian meteorological department Pune, और इसकी स्थापना पुणे में कब की गई थी? 1932 में की गई थी। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम जो डिपार्टमेंट है, इसकी स्थापना पुणे में हुई थी। कब हुई थी? 1932 में हुई थी, ठीक है। जब किसी वर्ष, जब किसी वर्ष किसी क्षेत्र में होने वाली सामान्य वार्षिक वर्षा का 75% से कम वर्षा होती है, यानी टोटल वर्षा मान लीजिएगा 100% होती है जहां भी होगी, ठीक है ना। और ये सामान्य वर्षा जब 75% से कम हो, यानी 75 से ऊपर है तब तो ड्राफ्ट एरिया नहीं बोला जाएगा। 75 से कम परसेंट, पचहत्तर परसेंट से कम वर्षा जहां भी होती है उसको ड्राफ्ट एरिया बोला जाता है, ठीक है। यानी 75% से वर्षा कम होती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं ड्राफ्ट। और 75% से वर्षा अगर अधिक होती है तो उन एरिया को ड्राफ्ट नहीं, उनको RAINFED एरिया या वो सूखा वाले एरिया के अंतर्गत नहीं आते। ये, ये परिभाषा जो है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने दी है, ठीक है। चलिए एक और परिभाषा है ड्राफ्ट की। ड्राफ्ट की एक बहुत अच्छी परिभाषा है, ऐसे स्थान जहां पर सामान्य वर्षा में, ऐसे एरिया जहां पे सामान्य वर्षा में 25% की कमी होती है। मैंने कहा था उस परिभाषा में क्या था, ऐसे स्थान जहां पे, जहां पे 75% से वर्षा कम होती है, तो सामान्य वर्षा में कमी कितनी हुई? 25% हुई। भाई देख लो, ये रहा टोटल, कहीं पे जहां भी जिस स्थान पे वर्षा होगी टोटल होगी 100%, ठीक है ना। तो ऐसे स्थान जहां पे वर्षा 75% से कम होती है, 75% से क्या होती है, कम होती है, तो उन स्थानों को भी क्या बोलते हैं, ड्राफ्ट बोलते हैं। वो परिभाषा थी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा। तो वर्षा जो कम 75% से कम हो रही, अगर 25% वर्षा की कमी ना हो तो ड्राफ्ट एरिया नहीं होगा। तो 25% की तो कमी है, तो 25% की कमी जहां भी होगी वर्षा वहां पे उस स्थान को बोलते हैं ड्राफ्ट, <coughs> वो एरिया सूखा की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। चलिए water harvesting अभी मैं पढ़ चुका हूं, लेकिन फिर भी थोड़ा और समझ लीजिए अच्छे से कि water harvesting आप किसको बोलेंगे, किसको आप water harvesting बोलेंगे। तो वर्षा के बाद के समय में, वर्षा के बाद के समय प्रयोग करने के लिए पानी को एकत्र करना, उसका भंडारण करना, ये भाई क्या कहलाता है, water harvesting कहलाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में ये 101% आपके एग्जाम में परीक्षा में आएगा। 100% ये एग्जाम में आपके क्वेश्चन आएगा, ये आप मान के चलिए।
एक और बहुत प्यारा क्वेश्चन है जो एग्जाम में अक्सर छपेगा प्रश्न, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा, नो डाउट, कि RAINFED farming आप किसको बोलेंगे, किसको आप RAINFED farming बोलेंगे, वर्षा आधारित क्षेत्र किसको आप बोलेंगे। ऐसी भूमि जहां की एनुअल रेनफॉल यानी वार्षिक वर्षा 750 मिलीमीटर से अधिक हो, यानी ऐसे स्थान जहां पर जो एवरेज एनुअल रेनफॉल यानी औसत वार्षिक वर्षा 750 मिलीमीटर से क्या हो, अधिक हो, उन स्थानों को भाई क्या बोलते हैं, उनको RAINFED एरिया बोलते हैं, ठीक है ना। ऐसे स्थान जहां पर एवरेज एनुअल रेनफॉल 750 मिलीमीटर से अधिक हो और खेती पूर्ण रूप से वर्षा पर आधारित हो, पूर्णतया जो एग्रीकल्चर है जो वो किस पर डिपेंड होती है, रेनफॉल पर, रेनफॉल पर डिपेंड होती है, ठीक है ना, उसको क्या बोलते हैं, RAINFED AGRICULTURE बोलते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसकी दूसरी परिभाषा आप लोग देख लीजिएगा। 750 मिलीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र में फसलोत्पादन क्या कहलाता है, RAINFED farming. यानी ऐसे स्थान जहां पे एवरेज एनुअल रेनफॉल 750 मिलीमीटर से मोर होता है, उस स्थान को या उस प्रकार की खेती वहां पे जो की जाती है उसको RAINFED AGRICULTURE बोलते हैं, क्योंकि वो पूर्णतया वर्षा आधारित खेती होती है, पूर्णतया वर्षा आधारित वो खेती होती है, ठीक है। चलिए, और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में 100% आएगा, तो लॉन्ग में ये क्वेश्चंस पक्का आएंगे, 101% गारंटी है इस प्रश्न की, परीक्षा में आने की गारंटी है हमारी। अगर ना आए तो आप मुझसे बताना, ठीक है। तो जो नोट्स है बहुत पावरफुल और इम्पोर्टेंट नोट्स है, अभी भी जिसने परचेज नहीं किया, टाइम आपके पास में है, आप परचेज कर लीजिए, निश्चित आपके एग्जाम में पूरा का पूरा पेपर यहीं से आपको मिलेगा। अभी भी जिसने Disha Agriculture Academy BSc agriculture 5th semester का WhatsApp ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, वो WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और जिन विद्यार्थियों ने अभी नोट्स को परचेज नहीं किया है वो नोट्स को परचेज कर लीजिए। करना क्या है कि फ़ोन पे या गूगल पे के थ्रू आपको पेमेंट करना है nine double zero double five two double zero four two पर, और उसका स्क्रीनशॉट इक्यासी पंद्रह बयालीस पचपन इक्कीस पे आपको भेजना है। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। प्राइस फोर्टी रुपये है। बहुत सारे विद्यार्थी परचेज कर चुके हैं, लगभग पचास विद्यार्थी इसको परचेज कर चुके हैं। तो आपके पास भी सुनहरा मौका है, इसको आप परचेज कर लीजिए और अपनी तैयारी को बूस्ट कर लीजिए, ठीक है ना। तो इस वीडियो को यहीं पे फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में। नमस्कार।